हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पिछले पंद्रह दिनों से सोशल मीडिया से लेकर न्यूज में एक नाम जो सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है वो है sonali phogat के मौत के बारे में। और अभी गोवा पुलिस ने उनके मौत के कारण के बारे में बताया है कि इसके लिए एक ड्रग रिस्पॉन्सिबल है और वो ड्रग है methamphetamine. तो आइए इस वीडियो में हम लोग जानते हैं कि ये ड्रग यानी कि methamphetamine ड्रग क्या होता है, कैसे ये हमारे शरीर पे एक्ट करता है, लोग इसका सेवन क्यों करते हैं और क्या इस ड्रग से किसी इंसान की मौत हो सकती है कि नहीं। तो इस methamphetamine ड्रग के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर हम बात करें methamphetamine ड्रग के बारे में तो एनआईडीए यानी कि national institute of drug abuse के अनुसार ये काफी घातक और शक्तिशाली ड्रग है। इस ड्रग का सेवन करने से किसी इंसान को काफी कम समय में इसकी लत लग जाती है और इसका रीजन है कि ये ड्रग हमारे डायरेक्ट सेंट्रल नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। methamphetamine एक क्रिस्टल ड्रग है, यानी कि दिखने में आपको ये टूटे हुए कांच के टुकड़े की तरह चमकदार दिखाई देता है। अगर इस methamphetamine ड्रग के यूजेस के बारे में बात करें तो मेडिकल फील्ड में भी इसका यूज किया जाता है। यूजुअली इस ड्रग का यूज नार्कोलेप्सी, नींद ना आने की समस्या में लिमिटेड अमाउंट में इस ड्रग का यूज किया जाता है। इसके अलावा डिप्रेशन, एंजाइटी और हाइपर एक्टिव पेशेंट में भी दिमाग को शांत रखने के लिए इस ड्रग का यूज मेडिसिन के तौर पे किया जाता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि जब मेडिसिन के रूप में इस ड्रग का यूज होता है तो काफी लिमिटेड अमाउंट में इसका यूज किया जाता है। लेकिन वहीं जब इस ड्रग को पार्टीज या फिर यंगस्टर्स मस्ती के रूप में सेवन करते हैं तो वे इसको बिगिंग फॉर्म में भी इस्तेमाल करते हैं। इसे वे रन भी कहा जाता है, या फिर इसको पानी में घोलकर, सिगार में डालकर या फिर स्वेलो करके भी इस्तेमाल किया जाता है। इस methamphetamine ड्रग का सेवन करने के बाद हमारे ब्रेन में डोपामीन का लेवल बढ़ने लगता है और ये डोपामीन एक ऐसा रसायन है जो हमारे सेल्स में मैसेज सिग्नल्स भेजने का काम करती है। डोपामीन का लेवल बढ़ने से ये आपके लिए फील गुड फैक्टर की तरह काम करता है। इसका सेवन करने से आपको अच्छा लग सकता है, आप हाइपर एक्टिव हो जाते हैं। डोपामीन का लेवल बढ़ने से ये आपके मूड को स्विंग्स और अपलिफ्ट करता है और इसकी वजह से आपके मूवमेंट, मोटिवेशन और व्यवहार में बदलाव आने लगता है। methamphetamine यूजुअली आज के समय में रेव पार्टीज और यंगस्टर्स के बीच में काफी फेमस है, क्योंकि इसका सेवन करने से उनका मूड स्विंग और अपलिफ्ट होता है, वो फन के मूड में आ जाते हैं। methamphetamine ड्रग लेने के बाद आप में मस्ती और पूरी रात नाचने का भी मूड हो सकता है। इसके अलावा methamphetamine ड्रग की वजह से सेक्स अपील भी कुछ समय के लिए बढ़ जाती है और इसी की वजह से जो लोग इस ड्रग से एडिक्टेड होते हैं वो अक्सर फिजिकल एक्टिविटी यानी कि सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए भी इस ड्रग का सेवन करने लगते हैं।
लेकिन sonali phogat के संदर्भ में अगर बात करें तो कुछ वीडियोस में ऐसा भी देखने को मिला था कि उनको ये ड्रग जबरदस्ती पिलाया जा रहा था। तो उनको ये ड्रग सेक्स अपील को बढ़ाने के लिए पिलाया जा रहा था या फिर मूड अपलिफ्ट करने के लिए या फिर उनको जान से मारने की एक साजिश थी, इसके बारे में तो गोवा पुलिस ही बता सकती है और इस मसले पे जांच एजेंसीज तफ्तीश भी कर रही है। लेकिन अब सवाल आता है कि क्या इस ड्रग की वजह से एक इंसान की मौत हो सकती है कि नहीं। तो जैसा कि इस वीडियो में हमने पहले ही बताया कि एनआईडीए यानी कि national institute of drug abuse के अनुसार ये काफी घातक और शक्तिशाली ड्रग है और इसका ओवरडोज एक व्यक्ति के लिए जानलेवा भी हो सकता है। methamphetamine ड्रग के ओवरडोज की वजह से अक्सर व्यक्ति में स्ट्रोक्स या फिर हार्ट अटैक हो सकते हैं और इसकी वजह से लोगों की मौत भी हो सकती है और ऐसा ही कुछ sonali phogat के केस में भी देखने को मिला है। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको methamphetamine ड्रग के बारे में पूरी और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन मिली होगी। इसके अलावा अगर आपकी कोई और हेल्थ इशू है तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेजेज करके भी बता सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ इश्यूज पे वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बनने वाले बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।